रेनोल्ट अपनी प्रतिष्ठित कार रेनोल्ट चार एल के उत्पादन की साथ भी वर्षगान्थ माना रही है। इस मौके पर कम्पनी ने इसे एक अलग अंडाज में पेश किया। कार निर्माता ने Motion Design Hub The Arsenal के साथ मिलकर एक फ्यूच्रिस्टिक शो कार बनाई है जिसे रेनोल्ट आयरचार नाम दिया गया है। रेनोल्ट ने 30 साल SI ज्याडा तक 100 SI अधिक डैशो में 4L मौदल की पिक्री की और इसी का जश्न मानाने के लिए कम्पनी ने इस मौदल को एक नए दिजाइन में परिभाशित किया। कार निर्माता ने, ब्रांड ने, डिजाइन हब थे अर्सेनल के साथ मिलकर एक शो कार बनाई है जो खासा सुर्खिया बटोर रहा है। खास बार यहा है कि 4L के तरज पर बनाई गई आयरचार कार एक उड़ने वाली कार है जिसमें डो ब्लैट वाले चार रोटर लगाए गए हैं। एरचार को पेश करने के साथ कमपनी ने भविश्य में फ्लाइंग कार बनाने की योजनाओं का भी खुलासा कर दिया है। एरचार की बात करे टू इसके दांचे को हलका रखने के लिए पूरी तरह कारबन फाइबर ऐसा ही बनाया गया है। इस फ्लाइंग कार में पाइलट के साथ एक यात्री के बैठने की सीट दी गई है. कार के रोटर को उर्जा देने के लिए इसमें 22,000 मह की लिथियम पॉलीमर बैटरी का इस्तेमाल किया गया है. यह फ्लाइंग कार 26 मीटर प्रती सेकंड की रफ्तार SI उड़ान भर सकती है. व हालां की यह केवल कॉंसेप्ट मॉदल है लेकिन कंपनी इसके तरज पर अपने फ्यूचर फ्लाइंग कारों को दिजाइन कर सकती है. इस कार में लगे चारों प्रोपेलर 380 किलोग्राम का वर्टीकल थ्रस्ट उत्पन्न करते हैं. एरचार को पूरी तरह फ्रांस के टेकनो लोजी पार्क सोफिया, एटी पॉलिस में दिजाइन और विक्सित किया गया है.